लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है, जहां सभी दल अपने चुनाव प्रचार में लगे हैं और इसी श्रृंखला में nagpur लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से बहुजन समाज पार्टी के अधिकृत उम्मीदवार योगेश लांजेवार की प्रचार रैली निकाली गई, जहां बड़ी संख्या में बीएसपी कार्यकर्ता मौजूद थे। nagpur लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र देश के महत्वपूर्ण लोकसभा सीटों की सूची में स्थान रखता है, क्योंकि nagpur का समीकरण निरंतर बदलता दिखाई देता है। अगर यहाँ के इतिहास पर नजर डालें तो सन उन्नीस सौ बासठ से यहाँ सर्वाधिक सांसद कांग्रेस के ही रहे हैं, जिसके बाद केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने वर्ष 2014 में इस संसदीय क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी विलास मुत्तेमवार को दो लाख चौरासी हजार वोटों के अंतर से जीत हासिल की थी और 2019 में नाना पटोले को हराकर दूसरी बार भाजपा ने यहां से परचम लहराया। लेकिन nagpur के इस समीकरण में बहुजन एवं मुस्लिम साथ ही पिछड़ा वर्ग के मतों के समर्थन का दावा करती बहुजन समाज पार्टी इस क्षेत्र में क्या प्रभाव लाएगी और किस प्रकार से समीकरण प्रवर्तक बनेगी, यह देखना काफी रोचक है। क्योंकि बात करें पिछले लोकसभा चुनाव की तो 2019 में बसपा के मोहम्मद जमाल ने दो दशमलव उनसत्तर प्रतिशत वोट लेकर तीसरा स्थान प्राप्त किया था। वहीं बात करें 2024 की तो महायुति और इंडिया गठबंधन के बीच खुद का पाला बचाने में लगी बसपा ने योगेश लांजेवार को nagpur लोकसभा से मैदान में उतारा है, जहां वह मुस्लिम एवं बहुजन समेत पिछड़ा वर्ग के वोटों पर दावा कर रहे हैं। साथ ही इस चुनाव प्रचार के दौरान लांजेवार लोगों से मिले, उन्हें संविधान बचाने की दरखास्त की। इस समय नील झंडे, हाथी निशान के नारे भी बड़ी मात्रा में लगाए गए, जहां देखा गया कि योगेश लांजेवार ने सभी से हाथ जोड़कर वोट देने की गुजारिश की। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।